बहुपदों का गुणनखंडन, फैक्टरिंग POLYNOMIALS। अभी तक हमने देखा कि किसी बहुपद को किसी अन्य बहुपद से भाग दिया जाता है, तब शेषफल शून्य होने पर हम यह कह पाते हैं कि वह भाजक बहुपद भाज्य बहुपद का गुणनखंड है। इससे हम बहुपद के गुणनखंडन नहीं ढूंढ सकते, तो हम उन बहुपदों तक कैसे पहुंचे जो किसी बहुपद के गुणनखंड है? हम बहुपदों के प्रकार के आधार पर उनके गुणनखंड प्राप्त करते हैं। हम यहाँ एक घातीय व द्विघातीय बहुपदों के गुणनखंडन की चर्चा करेंगे। किसी संख्या का गुणनखंडन करने का अर्थ उसे ऐसे अभाज्य गुणनखंडों में तोड़ना होता है जिनका गुणा करने पर पुनः वही संख्या प्राप्त हो। छह के गुणनखंड दो गुणित तीन के बारे में विचार करते हैं। छह को यहाँ दो व तीन के अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखा गया है, जिनका गुणनफल छह है। इसी प्रकार बारह को भी लिख सकते हैं, बारह बराबर दो गुणित दो गुणित तीन। इसी प्रकार जब हम किसी बहुपद के गुणनखंडन की बात करते हैं तो उसका आशय होता है कि बहुपद को ऐसे सरल बहुपदों के रूप में तोड़कर लिखना जिन्हें गुणा करने पर फिर वही बहुपद मिल जाए। बहुपदों के गुणनखंडन करने के कुछ तरीके हैं, जैसे हम कभी उभयनिष्ठ बहुपद पहचान कर गुणनखंडन करते हैं तो कभी इन सर्वसमिकाओं के उपयोग से। ए धन बी पूरे का वर्ग बराबर ए का वर्ग धन दो ए बी धन बी का वर्ग, ए ऋण बी पूरे का वर्ग बराबर ए का वर्ग ऋण दो ए बी धन बी का वर्ग, ए वर्ग ऋण बी वर्ग बराबर कोष्टक में ए धन बी गुणित कोष्टक में ए ऋण बी आदि। उभयनिष्ठ निकालकर गुणनखंड प्राप्त करना। उभयनिष्ठ बहुपद निकालकर गुणनखंड ज्ञात करना तभी संभव हो पाता है जबकि बहुपद के सभी पदों में वह बहुपद मौजूद हो। आगे के कुछ उदाहरणों में इसे समझा जा सकता है।
उदाहरण सोलह, बारह एक्स धन चार एक्स की घात दो का गुणन खंडन कीजिए। हल। सबसे पहले हमारे पास बहुपद बारह एक्स धन चार एक्स की घात दो, जिसका हमें गुणन खंडन करना है। दूसरे पद में यहाँ चार है, इसके लिए हम बारह को चार गुणा तीन के रूप में लिखेंगे और x के लिए गुणा x धन चार गुणा x गुणा x। यहाँ हमने चार एक्स की घात दो को चार गुणा x गुणा x के रूप में लिखा। अब यहाँ हमारे पास दो पद है, चार गुणा तीन गुणा x पहला पद, धन चार गुणा x गुणा x। यहाँ बहुपद चार एक्स दोनों पदों में है, जिसे हम चार एक्स को उभयनिष्ठ निकाल लेंगे। तो हमारे पास कोष्टक में यहाँ पहले पद में तीन बचेगा, धन दूसरे पद में x बचेगा। यह हमारा अभिष्ट गुणनखंड है। तो इस तरह से हमने देखा कि 12x धन 4x की घात दो का जब हमें गुणन खंडन करना है तो हमें प्राप्त हुआ चार एक्स कोष्टक में तीन धन x, जो कि ये अभिष्ट गुणनखंड है इस बहुपद का। उदाहरण सत्रह, ए बी धन ए सी धन ए की घात दो का गुणन खंडन कीजिए। हल। सबसे पहले हमारे पास बहुपद ए बी धन ए सी धन ए की घात दो है। यहाँ पे हम देखते हैं कि ए तीनों पदों में है, ए बी में ए है, दूसरा पद ए सी में भी ए है और तीसरा पद ए की घात दो में भी ए है। तो यहाँ सबसे पहले हम ए को उभयनिष्ठ के रूप में सभी पदों से बाहर निकाल लेंगे। तो कोष्टक में हमारे पास प्राप्त होगा बी धन सी धन ए। अब इसे हम लिखेंगे ए और इसे जब हम क्रम से जमाएंगे तो इसे लिख सकते हैं ए धन बी धन सी। तो फिर कोष्टक हमारा बंद होगा। ये जो हमारा है अभिष्ट गुणनखंड है। तो बहुपद ए बी धन ए सी धन ए की घात दो में तीनों पदों में ए होने के कारण हमने इसका इसमें ए को उभयनिष्ठ निकाला और कोष्टक में बचेगा पहले पद में बी धन यहाँ पे सी और धन ए को हमने क्योंकि बाहर निकाला है तो यहाँ एक ए बचेगा। और इस तरह से हम हम जब इसे क्रम में लिखेंगे ए बी सी के रूप में तो ए कोष्टक में ए पहले धन बी धन सी, ये हमारा अभिष्ट गुणनखंड है। यह इस प्रश्न का हल होगा।
उदाहरण अट्ठारह, दो एक्स की घात तीन धन चार एक्स का गुणन खंडन कीजिए। हल, दो एक्स की घात तीन धन चार एक्स, इसमें हम पहला पद बराबर पहला पद दो एक्स की घात तीन को गुणा के रूप में लिखेंगे, दो गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स। चूँकि एक्स का घात तीन को हम तीन बार गुणा में लिखे, एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स धन दूसरा पद है हमारे पास चार एक्स, चार को हम तोड़ सकते हैं गुणा में दो गुणा दो और इस एक्स के लिए गुणा एक्स। अब हमारे पास यहाँ दो पद, दो गुणा एक्स गुणा एक्स गुणा एक्स पहला पद धन दो गुणा दो गुणा एक्स दूसरा पद। इसमें हम सबसे पहले यहाँ दो को उभयनिष्ठ निकालेंगे और x भी यहाँ पे दोनों में है तो दो एक्स हमारा उभयनिष्ठ निकलेगा। तो कोष्टक में हमारे पास आएगा दो एक्स, क्योंकि चूंकि बाहर निकल चुका है कोष्टक के, तो x को x से गुणा करेंगे तो घात के रूप में हम इसे लिख सकते हैं x की घात दो धन दो एक्स, क्योंकि हमने निकाल चुका है तो यहाँ पे दूसरे पद में दो बचेगा और ये हमने कोष्टक को बंद कर दिया। तो ये जो हमारा बहुपद था जिसको हमने गुणन खंडन करने के बाद प्राप्त किया, दो एक्स कोष्टक में x की घात दो धन दो अभीष्ट गुणनखंड है। यह इस प्रश्न का हल होगा।